Hallo good morning to everyone जैसा कि मैं वो routine share की थी उस में mundane को क्या था और reasoning की first class थी reasoning की class, Monday को morning में और evening में computer की class तो ये reasoning की first class है order and ranking ये order and ranking क्यों first chapter मैंने लिया है क्योंकि इससे 4 to 5 questions आते हैं इसलिए पहले ये chapter करना ज़रूरी है तो चल्या ये देखते है order and ranking है क्या तो इसमें basic concepts क्या है इसमें बस यह जो आप 10 terms देख रहे हैं यही term question में आपको देखने को मिलेंगे जैसे left right start last top bottom ahead behind before after यही सब 10 terms है यही सब question में आपको देखने को मिलेंगे order and ranking में इसमें क्या है आईए first question देखते हैं in a row position of ram from left is 15th and position from right is 10th then find the total number of person present in the row यह order and ranking में होता क्या है जैसे मानलों आपकी एक class है उसमें 60 students है अगर कोई लड़की है सीता तो उसका top से क्या rank है bottom से क्या rank है left से क्या rank है right से क्या rank है यही सब इसमें find out करना होता है यह कुछ tough नहीं है बस आप एक बार समझ जाएंगे concept तो आपका clear हो जाएगा चलिया यह देखते हैं first question यह क्या है कि ram का position left से कितना है 15th है तो जैसे यह यह देखिए यह हो गया एक row हो गया जिसमें ram का position left से 15th है तो माल लिजए यहां पे कौन है राम तो इसका position क्या है 15th from left तो इधर कितने student होंगे 14 student ओके और फिर right से बोल रहा है 10th है तो left से 15th हो गया और right से 10th हो गया 10th पे है मतलब राम ही 10th पे है तो इधर कितने student होंगे 9 student होंगे तो बोल रहा है find the total number of person present in the row तो कितना होगा 14 students इधर left side में है राम के प्लस खुद एक राम हो गया और राम के right साइड में 9 student है तो total कितना हो गया 24 student answer यह student row में बैठे हुए है बस यही निकालना होता है इसी में थोड़ा घुमा फिरा कर question दिया रहता है चलिया यह देखते हैं second question second question में क्या कर रहा है in a row total number of students are 50 the position of राम from left is 25 total number अब देखिए इसमें क्या है उसमें total number निकालना था कि row में कितने लोग है इसमें क्या निकालना है इसमें क्या है total number आपको दिया हुआ है ठीक है total कितना है 50 है the position of राम from left is 25 अब left से राम की position क्या है 25 पे है मतलब इधर कितने student है 24 student है then find the position of राम from right अब राइट से इसका क्या position होगा देखिए total कितना है 24 और एक राम 25 student का तो ranking यहां दिया हुआ है और total कितने student है 50 student है तो इधर 25 student है तो इधर कितने student होगे और 25 student होगे तभी total मेरा कर 50 होगा लेकिन right से राम का position क्या हो जाएगा 26 हो जाएगा तो यह इसका right से position हो जाएगा राम का यह answer हो गया आप देखिए third question in a row total number of students are 60 total कितने student है 60 है ठीक है position of राम from left position of राम from right अब उसमें क्या था left से position दिया हुआ था total number दिया हुआ था तो right से उसका position निकालना था इसमें क्या है total number दिया हुआ है और right से राम का position दिया हुआ है कितना है 40 पे है 40 पे है राम का position तो इसके इधर कितने student होंगे 39 होंगे then find the position of राम from left अब left से इसका क्या position होगा तो total student का position ranking कितना दिया हुआ है 39 प्लस एक राम कितना हो गया 40 total student है कितने 60 तो left कितने बचे 20 तो 20 तो इधर हो जाएंगे left में राम के लेकिन राम का left से position क्या होगा 20 first होगा ये हो गया answer a fourth number question there are 60 students in the row position of राम from left is 20 and position of स्याम from total कितना student बोल रहा है 60 student बोल रहा है रो में position of राम अब देखिए इसमें दो लोग का position दिया हुआ है position of राम from left is 20 राम का position left से कितना है 20 तो है मतलब राम के left side में 19 student आएंगे and position of स्याम from right is 15 और स्याम का right से दिया हुआ है 15 यानि इधर 14 student आएंगे स्याम के right में then find the total number of students present between राम एंड स्याम मतलब राम और स्याम के बीच में कितने students है तो देखिए total students कितना दिया हुआ है 60 right question में अब क्या करना है राम from left is 20 मतलब 19 student तो राम के left में है plus एक राम खुद है उसके बाद स्याम के right में है 14 student और plus एक स्याम खुद है तो इन दोनों का तो position fix अब कोई भी student ना राम के left में आएगा ना स्याम के right में आएगा क्योंकि ये question में fix किया हुआ है इन दोनों का position left से और right से तो जो भी student आएगा वो कहा आएगा राम और स्याम के middle में आएगा तो कितने student आएगे तो आप इसको add कर दीजे तो 20 plus 15 35 student तो 35 student की ranking यहाँ है तो अब 60 से हम 35 minus कर देंगे तो कितना हो गया बचा 25 तो middle में कितने student आएगे 25 आएगे जो भी rest बचा वो middle में ही आएगे क्योंकि राम और स्याम का left और right से position fix है according to question तो उसमें हम कुछ भी modification नहीं कर सकते है ना left से ना right से तो जो भी student आएगे वो middle में ही आएगे चलिए आए देखते हैं अब 5th question there are 15 students in the row position of राम from a total student कितने है 15 है यह question थोड़ा ध्यान से देखिएगा यह थोड़ा different है इसमें भी दो ही लोग है बट यह थोड़ा different है पिछले वाले question से there are 15 student in the row position of राम from left is 12 राम का position left से कितने है 12 है ठेक है and position of स्याम from right is 8 और position तो अब देखिए यहां पे total 15 ही student है तो आप खुद सोचिए राम का position जब left से 12 पे है तो इसके right में कितने student आएंगे सिर्फ तीन ही बचे राम खुद 12 पे है ठेक है तो total 12 student हो गए तो बचे कितने 15 total है तो बचे कितने 3 student तो आप जो है स्याम का position आप ऐसे नहीं ले सकते हैं पिछले question की तरह कि स्याम इधर से 8 पे है और इधर 7 student है नहीं यह overlapping का case है इसमें क्या होगा स्याम जो है वो बोल रहा है right से 8 में है तो आप देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, right से इस पे क्या है यहाँ पे स्याम बैठा है ठीक है तो पूछ रहा है find the total number of students present between तो किते number of students होंगे राम और स्याम के बीच में तो 1, 2, 3 तीन स्टुडेंट होंगे इसका answer क्या होगा 3 होगा यह पिछले question से थोड़ा different है क्योंकि इसमें overlapping का case है इसमें total number of student कम है उसमें 60 था 12 तो right में कितना student बचा सिर्फ 3 ही बचा तो अब स्याम को इधर नहीं ले सकते हैं अब स्याम का overlapping मतलब वो cross कर जाएगा राम को right side से तो cross किया तो स्याम यहाँ बैठा हुआ है और इन दोनों के बीच में 3 student है Question number 6 In a row position of Kamla from left is 12 आप देखे Position of Kamla from left is 12 12 ठीक है तो इसर 11 बचा आप And position of Sita from right is 26 Position of Sita from right is 26 तो इधर कितना बचा? 25 student बचा If there are 5 person between Kamla and Sita इन दोनों के बीच में 5 लोग है 5 dot ले लिए 5 dot ले लिए Kamla and Sita के बीच में Then find the maximum number of person present in the row इसमें अब person, total person नहीं पता है कितने person है row में बस position Kamla और Sita का left, right से है इन दोनों के बीच में कितने student है वो पता है तो निकालना है Total number of person present in the row तो इसमें क्या करेंगे? देखे 11 तो Kamla के left में है खुद एक Kamla हो गई इन दोनों के बीच में 5 student है फिर खुद एक Sita हो गई और Sita के right में 25 student है तो कितना हो जाएगा? 43 Maximum student present है row में ठीक है? आप देखे इसमें भी थोड़ा twist है आप देखे न यहाँ पर मैंने crossing करवाया था same question है crossing करवाया था crossing क्यों करवाया था? क्योंकि यहाँ total number of student total number of student है वो less than दोनों Sita और Siam और Ram के position से कम था ठीक है? अब इसमें क्या होगा? इसमें एक और case बन सकता है जैसे कमला और Sita के भी इसमें बीच में 5 है तो हम उसको इस side भी तो Sita को ले सकते हैं इस side क्यों लिए? क्योंकि इसमें पूछ रहा है maximum number of student present in और यहीं अगर minimum पूछता तो दूसरा case बनता तो चलिए आप लोग जो है same question को बस हम minimum में लिख कर और आप लोग इसको solve कीजिए मतलब कम से कम maximum क्या होगा? अधिकतम कितने लोग कितने लोग present है? row में तो उसका case थोड़ा different बनेगा इससे उसको आप लोग solve करके और comment section में आप लोग comment कीजिएगा देखते हैं कितने लोग इस question को solve कर पाते हैं ठीक है? तो यह रहा order and ranking का पहला वीडियो अभी आप लोग को एक दो वीडियो और मिलेगा जिसमें धेरे सारा question हम लोग solve करेंगे फिर कुछ question की पीडियेप आप लोग को मैं लिंक में दे दूंगी आप लोग वहां से डाउनलोड करके solve करना और जो problem आएगी उसको हम लोग discussion करेंगे comment section में और आप फिर आज evening में आपको computer की एक वीडियो मिलेगी C++ की ओके